हेलो एब्रीवन, क्लास सेकेंड मैथ, पेज नमबर 27 प्रेक्टिस कोच, आज हम वर्ड प्रॉब्लम पढ़ेंगे, ओके फर्स, आक्षा पिक्ट 48 फ्लावर्स एंड हिस फ्रेंड पिक्ट 17 फ्लावर्स अक्षा ने 48 फ्लावर्स तोड़े और उसके फ्रेंड ने 17 फ्लावर्स तोड़े तो दोनों ने कितने फ्लावर्स एकटे किये तो इसको हम प्लस करेंगे, ओके पहले हम जो बड़ा नमबर है उसको लिखेंगे यहाँ पर 48 प्लस 17 अब हम इसको प्लस करेंगे, 8 प्लस 7 एट के बाद उस दिन भी मैंने काउंट करके बताया था आप लोगों को फिंगर पे हम काउंट कर सकते हैं 8 के बाद हम 7 फिंगर काउंट कर लेंगे, 8 के बाद 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 का आप यहाँ लिखेंगे, 5 और 1 आपका कैरी आएगा, 4 प्लस 1, 5, 5 प्लस 1, 6 आंसर तो कितने फ्लावर्स कलेक्ट किये, 65 फ्लावर्स आपको ऐसे ही कॉपी में करना है, 65 फ्लावर्स दोनों ने कलेक्ट किये थे, थे, Second, Samir saw 55 cars and 58 vans while traveling from Delhi to Jaipur. How many vehicles did he, she in all? Samir ने 55 cars देखी और 58 vans देखी जो दिल्ली से जौनपूर जा रही थी. तो उसने कितने टोटे टोटल वेहिकल देखी? कितनी गाड़ियां उसने टोटल देखी? तो यहां पर हम पहले जो बड़ा नमबर है उसको लिख लेंगे यहां पर 58, उसके बाद 55. यहां भी हम प्लस करेंगे, यहां पर बताया गया है कि टोटल कितना उसने देखा, दोनों को मिला करके उसने सारा कितनी गाड़ियां देखी है, तो इसलिए हम इसको प्लस करेंगे. अब यहां 8 प्लस 5 है, अब हम इसको यहां प्लस करेंगे, 8 के बाद हम 5 फिंगर काउंट कर लेंगे, 8 के बाद 5 फिंगर काउंट करते हैं, 8 के बाद 9, 10, 11, 13, 13 का यहां पर हम 3 लिखेंगे, और 1 आपका आएगा, क्यारी, 5 प्लस 5, 10, 10 प्लस 1, 11, तो कितने वहिकल्स देख आपको ऐसे प्लस करके उसके बाद इसका आंसर लिखना है, ऐसे पूरा प्लस करेंगे, सॉल्फ करने के बाद ही आप आंसर लिखेंगे, ओके, दो मैंने करवा दिया है, और एक नेक्स्ट पेज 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 नमबर 28 पे, इसको आपको होमवग में करना है, पेज नमबर 28 आपको होमवग में करना है, आपको ये सारह बर्ड प्राब्लम, 1234, ये सारे बर्ड प्राब्लम आपको कॉपी में लिखने है, ठर्ड है, there are 75 कॉमिक भॉक्स, 34 short storybooks, and 48 science fiction books in a library, how many books are there in all? इसको आप लाइन से नंबर लिखते जाएगा, पहले लिखेगा, 34, फिर 75, 34, फिर 48, फिर 75, ओके, आप इसको प्लस कर लेंगे, लिखे, फोर्थ है आपका, In a toy shop, there are 85 toy cars, 56 soft toys and 48 board games, how many items are there in all, एक toy shop में 85 toy cars हैं और 56 soft toys हैं और 48 board games हैं, तो टोटल कितने game items हैं, ये तीनों नंबर आप लिखे, उसके बाद प्लस करेंगे, जो आंसर आएगा, वो यहाँ पर लिखेंगे, इसको प्लस करेंगे और आंसर लिखेंगे, आपको ये copy में करना है, ये word problem, चारो question आपको copy में लिखने हैं, ये ही आपका homework है, neat and clean handwriting में आप उतना homework कर लिजेगा, thank you.